नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ नदिनी यादव वक्त हो चुका है उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर धार्मिक नगरी अयुध्या में 5 अगस 2020 को राम मंदिर के अधार शिला प्रदानमंत्री नरेंद्र बोदी ने रखे थी जिसके बासे ही राम जन्मभूमी में राम मंदिर का निर्माड कारे चल रहा है मही श्रीराम जन्मभूमी 34 टरस्ट की ओर से मीडिया को मंदिर निर्माड के संब्ध में जानकारी दी गई है वही मंदिर निर्माड कारे को लेकर टरस्ट के सचीव चंपत राय ने जानकारी दी इस दोरान उन्होंने परिसर में चल रहे निर्माड कारे को भी दिखाया। रधान मंतरी ने कहा कि ये बंद तो रहा है लेकिन इसकी सुरक्षा पर खास ध्यान देना होगा। उन्होंने सुझाव दिये इस पर आगे काम बढ़ा। बेकार मिट्टी जो उपयोगी मिट्टी नहीं थी जिसमें पकड़ नहीं थी उसे हटाने का दिखाये चार्ट उसको बैक फिलिंग कॉंक्रीट से भरना रोलर कॉंपेक्टेट कॉंक्रीट उसको कैसे भरा गया कैसे रो पिलिंग में सत्रह जार पत्थर के साथ में घ्रानाइट लगा हुआ हुआ है उन्होंने पूछा इसका कारण क्या है ग्रानइट की यूद्ट कि नौम दीख होते हुए पानी का एक बून भी उसमें एपसौब नहीं होगा तो एक हजार साल के आयु के लिए मूल कारण ग् मंदिर टिखने वाला है तो यह सबस्या उत्तम काम हो है खबर फरीदा बाद से जहां कल होने वाली ग्रे मंत्रिया में शाह की रैली को लेकर आज भारी संख्या में रैली स्थल पर पुलिस बल और सुरक्षा कर्मियों ने डॉक स्वाइट की मदद से स्टेज और पंडाल का जाय जालिया इस मौके पर डिप्रिक कमिशनर जिले के तमाम अलाधिकारी रैली स्थल पर मौझूद रहे और पुकता प्रबंधों के अलावा रैली में आने वाले आम लोगों और वी आईपी के रूट के प्लैन का जाय जा भी लिया राय बरेली में दिपावली के तेवहार कोले कर जहां शेहरों में बटाखों की दुकानों सजी है तो वहीं महंगाई के कारण सुनी रही दिपावली दुकानदारों से बात की गई जिस पर उन्होंने बताए कि उम्मीद नहीं थी कि पठाकों की दुकानदारी मंदी रहेगी ग्राखों की बात की जाय तो उन्होंने बताए कि जो पठाके 10-15 रुपे से 20 में मल जाते थे अब उनकी कीमत 50-60 हो गई है ऐसे में ग्राखों का क वो सिर्फ बच्चों के लिए कम पैसे वाले पठागे खरीद पाते हैं. साजापुर महानगर में गवर्धन का परवुद्वार को हर्शु उलास के साथ मराया गया. इस वरान महिलाओं ने आज सिंगार कर अपने अपने घरों में गवर्धन भगवान बना कर पूजा अर्चना कर परिवार की खुशहाली की दुआ मांगी. महिलाओं ने बताया कि वैसे तो दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा होती है लेकिन इस बार दीपावली के अगले दिन सूरिक ग्रहण पढ़ने के चलते ये पूजा मंगलवार को नहीं हो सकी साथी मरिलाओं ने बताया कि बच्चे इस पूजा को लेकर काफी उच्साहित रहते हैं गोधन की पूजा जो होती है वो दीपावली के दूसरे दिन ही वैसे तो पड़ती है लेकिन इस बार सूर ग्रहंट होने के कारण ये एक दिन बाद मनाई जा रही है और इसकी तयारियां पहले से ही चलने लगती है एक दिन पहले से ही सारा पूरा दीपावली का ही माहौल बना रहता है और जितनी भी स्त्रियां हैं और जो भी हैं पूरे परिवार की बहुत ही उच्साहित रहती हैं इसको करने के लिए गोबदन पूजा दिवाली के बाद होती है और बच्चों को हम लोग इसमें इसलिए शामिल करते हैं कि बच्चे भी देखें और ये पुरी पूजा को और इस परंपरा को आगे ले जाए और इसके महतों को समझें और आगे इसके बारे में मतलब सबको बताएं घर की साफ सफाई करके फिर गाया के गोबर से बनाते हैं और गंगाजल चिड़के और पूरा उसमें सारी चीजें घर की जो होती है खादेर समागरी तो उसमें चड़ाई जाती है और ये घर की सुक संपत्ती के लिए और सभी की अच्छी मतलब स्वास्त कामना के लिए पू जित हुआ मंदिर के उप्रधार हरिश बाजान ने बताया कि वैसे तो सभी जगां गोवर्धन भगवान की पूजा अर्चना की जाती कृष्णा रंगर मंदिर में गोवर्धन भगवान की पूजा हर्सो उल्लास के साथ सामोहिक रूप से पिछले कई सालों से होती चली आ अच्छे-अच्छे असुंदर-बजनों पे शब लोग नाशते हैं गाते हैं तिरकते हैं उसके बाद पंडी जी अपने मंत्रों से सारी पूजा समलित होती हैं इससे सब को गोवर्धन पूजा के वारे में पता चलता है बच्चों को भी इससे अच्छे संस्कार मिलते हैं पहले लोग घरो घरो में मनाया करते थे लेकिन अब हमारे मंदिर में सामुई क्रूख से ये पूजा करी जाती है गोवर्धन पूजन का कारकरम तो हमारे देश में बहुत ही पुराना है लेकिन ये प्रोग्राम अभी तक ब्रज में होता था मत्रा में होता था लेकिन अब ये हमारे शेहरों में हमारे क्रश्नगर मंदिर में लगवक पांच वर्ष से ये प्रोग्राम ऐसे ही चलता कि गोवर्धन महाराज बनाज बना जाते हैं सुल्तानपूर के पास देराज श्रम जेवी एक्सपेस में बदमाशों ने मुकतार अंसारी विधायक भतीजे मनु अंसारी के गनर पर हमला बोल दिया बदमाशों ने गनर की जमकर पिटाई की और फिर काबाई चीन का ट्रेन से फरार हो गए राजकी रेलवे पुलस गनर की तहरी पर अग्याद बदमाशों के खिलाब केस दर्चकर जाच में जुट गई लेकिन खटना को करीब 12 घंटे बीट जाने के बाद भी पुलस अभी तक बदमाशों का पता नहीं लगा पाई जमालपूर थाना सिविल लाइन शित्र अंतरगत जमालपूर रेलवी क्रॉसिंग पर ट्रेन की चपेट म्याने से एक युवक की दर्दनाक मौत हो गई खटना की सूचना पर पुलस मौके पर पहुंची और मृतक किशव को कबजे मेले कर पोस्ट माटम के लिए भेज़ दिया है परिजरों के बताये अनुसार दो दिन बाद मृतक युवक की शादी थी शाषन के निर्देश के बाद जिले में बदर्शे का सत्यापन का काम लगभग पूरा कर लिया गया है वहीं गोरखपुर की बात करें तो यहां 183 मदर से ऐसे मिले हैं जिने मानेता नहीं मिली सबसे जादा गहर मानेता प्राप्त मदर्शी गोरखपुर की सदर तहसिल में मिले हैं गोरखपुर सदर तहसिल में 69 मदर से हैं गोरखपुर के गोला तहसिल के 34 मदर्शों का भी इस्थली सत्यापन शेस रह गया है गोला तैसिल का इस्थली सत्यापन करने के बाद ये पूरी रिपोर्ट शासन को भेज दी जाएगी शासन द्वारा मिले निर्देश के बाद आगे की कारिवाई की जाएगी अब गोवर्धन परवत की पूजा की जाती है और सारे बेंजन मिलाकर भगवान गोवर्धन को अनुकुट का भोग लगाया जाता है इसमें गोवर्धन के पर पे हम हर साल यह हनुकूट का बंड़ा करते हैं बाजरा का और कडी का जो मेन बहन जाता है इसमें गोवर्धन लीटिन का तो उस दीन हम यह मंद़ारा करते हैं जी और पिछले दो साल से अगर देंका जाये तो कोरोना काल में ख़बर फटेपूर से जहां पर बाईपास ओके इंचार्ज अवदेश सिंग ने 20 लीटर अवेश शराब के साथ एक यूव को गिर अफतार कर लिया है दरसल गस्त के दोरान भी टोरा बाईपास के सबजी मंडी के पास यूव को अवेश देशी सराब के साथ पकड़ा गया है आरूपी दिवाली के मौके में मिलावटी शराब बेशनी के तयारी में था पोलिस ट्रीम को देखने के बाद यूव भागने की फिराक में था वहीं चौकिंग चार्ट की सजकता से आरूपी यूव को पकड़ लिया गया है फरुखावार में शोचल मेडिया पर कटर हिंदुवादी लिखना नाबाली को महगा पड़ गया पोस्ट लिखने को लेकर कई समुदाय विशेस के दबंगों ने हिंदु समुदाय के यूवक पर हमला बोला है जोरान विशेस समुदाय के दबंग ने चार यूवक को पकड़ कर ले जाते हुए सीसी टीवी में कैमरे में कैद हो गई कई नामज़द और 40-45 अग्यात आरोपिया पर मुख़दमा दर्च किया गया विशेस समुदाय के दबंग यूवकों ने हिंदु समुदाय के चार यूवकों के साथ जम कर मार पीट की ये मामला थाना कस्पा शमशाबाद का है हिंदु बात है कि हमारा एक ही गुरूप रहेगा वो भी है डेविल गुरूप यार हमों काता हो खाना कट्टार हिंदु है तो हिंदु रुकरां कि तू हम मेले हमारा हिंदु भाई था वह अपने घर से जा रहा था उसके उपर कुछ मोंड़न लोगों करते उसको मारा है और हमारा जे कहना है कि उसके उपर गंभीर धाराओं में जो उसकी जो कोटू देखी गई है उस कोटू में वो रिवालवर पकड़े हुए और तवंचार मोहित राजपूत नावालिक बच्चा है यह और इसके दोस्त कुछ दोशा हो गयरा खाने के दियो दे थी उसमें कुछ अस्थानी लोगों से विवाद हुआ इसमें कुछ मारपेट की घटना हुई था आँ मारपेट की घटना के बाद उस मच्चे को ले जाने की भी बाद पता ही जा रही थी कि उसके घर ले जा रहे हैं उलाना दे लिए उसके माबाप से कि इसने ऐसी हरकर क्यों से और रहया में बढ़ते आप राधी ग्राफों में दबंगों का हमला लागतार बढ़ता जा रहा है जिससे कि ये जनपन में कानून विवस्ता कितना मजबूत है ताजा मामला सदर कोतवाली से चंद मीटर की दूरी पर इस्ति मंडी समीती में दबंगों ने बैपारी उसके मुंशी को अपना शिकार बनाया दबंगों ने बैपारी उसके मुंशी को जम कर पीटा साथ लूट जैसी घटना को अंजाम देकर फरार हो गये हैं वहीं बेख अपनी पाई चिया है, आप खीज लेगा है इमारा गूटा और शार पच्पर अजार अचार अरबे गोलग में पढ़े ते रुचिंग लेगा है जब अचार लोग आए था आज़ाग लोग ने कान ने कहां बाद ने का ने का पड़ी हो रही थी बाई बाई लगाई पीछे पीछे तब तक, तब तक इलो भाग गए और रहा में यूवकों और पुरुष्चों के बाद महिला ने कमान समधाली है अभी तक सिर्फ यूवा और पुरुष्ची तमंचे या अस्ताहे के साथ फाइरिंग करते रिल बनाते हुए शोशल मीडिया में वारल होते थे महिला का रिवालवर्ण के साथ फारिंग करते हुए वीडियो शोशल मीडिया में जम कर वारल हो रहा है इस बात की जानकारी पुलिस को नहीं है अमेठी में मजीद के निर्मार को लेकर फरजी तरीके से चंदा मांगना मसलिम व्यक्ति को महगा पड़ गया चंदा मांगते हुए एक अधेड व्यक्ति के ग्रामी ने पकड़ कर उठक बैठक करवाया वही मौके पर मौझूद दरजनों के संख्या में लोगों ने तमाशा देख रहे थे ग्रामीडो द्वारा अधेड व्यक्ति के साथ किये जा रहे प्रित का वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है ये मामला तिलोई तहसिल के मोहन गंज को तवाली शित का बताया जा रहा है महानगर के सिंटर पॉइंट चोराहे पर बाइकर्स गैंग से किसी बात को लेकर होई कहसुनी के विवाद में गैंग सदस्यों ने रामखाट रोड पर पूर्वे M.U. की छात को खेलिया और रंगबाजी को लेकर उस पर फाइरिंग कर दी इसमें पूर M.U. के छात के सीने में गोली लगी जबकि उसके साती को पैर में गोली लगी है दोनों को गंबिर हालत में जी एन मेडिकल कॉलेज में भरती कराया गया वहीं पुलिस घटना इस्थल पर मौजूद चस्मदीट के निशान देही पर हमलावरों की तलाश में जुड़ गई है इसके लिए तीन टीमें गठित की गई है अभी रातरी में एक सूचना पुलिस को परात ही थी कि दो लड़के उम्र लगवश 27 वर्थ जेन एमसी मेडिकल कॉलेज में घायल अवस्ता में आये हैं और इन्हें गंशॉट इंजिरीज हैं एक के पाउं में और एक के अपर बॉड़ी में अप्रोत के संबन्द में ततकार टीमें रवाना की गई और पुस्ताज में पता चला कि एक आरोपी समु जो है उसके कुछ लड़के एक कार से आये थे और उनके दवारा इन दो लड़कों को गायल किया गया है और इन पर फायर किया गया था और इसमें से एक लड़का तो पूरी तरह खत्रे के भार बताया गया है वह इन दूसरे का इलाज अभी वहाँ पर चल रहा है खबर और आया एर्वा कटरा थाना शेत्र से जहां पर बलातकार के मामली में वंचित चल रहे अपराधी टीपू यादो को मुख्मीर की सूचना पर कुदर कोड तिरा से गरफतार कर लिया गया है और माने में नयायाले भेज दिया गया है खबर अलिगड के कोटवारी ग्लाश शेत्र के गाउं माई की है जहां बीते दिन विवाहिता की मौत हो गई थी वहीं माई की पक्षनी ससुरालियों पर गला दबा कर हत्या करने का आरूप लगाया था बतादे की घटना के संबंद में पांच लोगों के खलाफ रिपोर्ट दरच कराई गई थी लंबे समय से आरूपयों के गिरफतारी नहीं हुई जिसको लेकर परिजिनों में आक्रोश है परिजिनों की द्वारत दरजिनों के सान निताओं के साथ मिलकर कोतवाली इगलास में धरना प्रदेशन शुरू कर दिया साथी चेतावनी देते हुए कहा कि ततकाल प्रभाव से आरूपयों की गिरफतारी नहीं हुई तो प्रदेशन ऐसे ही चलता रहेगा मेरे गाउं की बेटी थी उसको गला दबा के और कही चूट असमों को स्कोर्डम में उसकी अच्चा कर दी गई थी कर दोफियों को नहीं पकड़ें के आप दोफियों को नहीं पकड़ें दीपावली घर पे मना रहे हैं और उनके इकलाब हुआ है और हमें कैसी नहीं मिलेगा इसके हमने कहाने के बाद कारवाई हो रही है उस लड़की को दहेज हत्या के लिए दहेज के लिए उसकी हत्या कर दी गई साथ आठ दिन होगे लेकिन किसी भी पुलिस वाले ने उसमें कोई गरपतारी नहीं की कल जब हमारे मंडल अध्यक्स ने फोन किया इंस्पेक्टर को तो उन्होंने का भाई मुझे मजबूरन तुमारे थाने पर धरना देना पड़ेगा तो इंस्पेक्टर साब ने कह दिय कि आपका राइट बनता है आप दे सकते हैं जब अब हम लोग यहां पर इखट्ते होके आया ह। और अभी हमारी पपलिक और भी आ रही है यह और दिखा रहे हैं और अज उस लड़के को जो लड़की का पती था उसे गरपतार दिखा रहे हैं अमिट्री में राजपूत धाबा के कमरी में दो लड़की और लड़के पकड़े गए पुलिस ने राजपूत धाबा में चल रहे सेक्स रैकेट की सूशना पर चापा मारा इस दोरान संग्दिद अवस्था में पुलिस के छापे में दो जोडों को पुलिस ने पकड़ लिया दोनों जोडों को पकड़ कर थाने में पुलिस पूश्टाच कर रही है वहीं पुलिस ने परिश्टों को सूशना दी ये मामला अमेठी कोतवाली छेतर के दुरगापुड रोड इस्थिर राजपुड धावा का है हडोय में डेंगु मरीजों की संख्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है आलम ये है कि गुजरे एक मा में दो सो पस्चाज से ज़ादा डेंगु मरीज सामने आ चुके हैं अब आलम ये है कि पैथलोजी में होरे खून की जाश में प्रतिदीन दस लाइवा पोजरिवार है प्रदीश में बढ़ते डेंगु और मलेरिया संकुट को देखते हुए स्वास विभाग के महाने देशक ने स्वास विभाग के डॉक्टरों और करमचारियों की दिवाली के दोरान होने वाली छुट्टी को कैंसल कर दिया है त्राजानी की महलाल गंज थाना छित्र में एक बुजूर की हत्या कर शव को जाडियों में फेक दिया गया आरोपियों ने बुजूर की पहले गला रेत कर हत्या की और फिर उनका शव सुनसान इलाके में ले जाकर सड़क किनारे जाडियों में फेक कर फरार हो गया जिसकी सूचना मोहल लाल गंज पुलिस को मिली, मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कबजे मे लेकर पोस्ट माटम के लिए भेजिया और घटना की तमाम पहलों पर जाच जारी है समान भी मिले हैं तो उससे पता चला है कि नंदुकमार तिवारी हैं ये जो मर्चंट नेवी से रिटायर हुए हैं इनकुमर लभब 62 साल है और ये बदलापूर जौनपूर करहने वाले हैं मौल निवासी अलिकर्ण में एक बार फिर टेज राफतार का कहर देखने को मिला जहां एक युवक को अग्यात वहने टक कर मार दी जिसकी मौके पर ही मौत हो गई आनर्फानन में इसकी सूचना ग्रामिडों को दी गई मौके पर पहुंचे ग्रामिडों के द्वारा मृतक के शिनाखत चौधी नाम के युवक के रूप में की गई वही युवक होटल पर काम करता था दे रात किसी अग्यात वहन की चपेट में आकर युवक की मौत हो गई शव सड़क पर पड़ा होनी के कारण आसपास के छेतर में हड़कम पच गया जिसके बाद पुलिस की द्वारा शव को कबजी में लेकर पोस्ट माटन के लिए भेजिया गया खबर बुलन शहर से जाँ चोरी और लूट की वारदातों को अंजाम देने वाले एक नावालिक समित तीन बदमाशों को गिराफतार किया गया साथी आरूपियों के कबजी से 57,000 रुपए सोने और चांदी के अभूशर दो तमंचे और दो कार्टूस बरामत किये गये बतादे बुलन शहर समेट तीन जनपदों की छे वारदातों का भी खुलासा किया गया है कि दो बेक्त कोत्वाली नगर की टीम द्वारा गोजटतार किये गये हैं एक बिंदार है और एक नीद कपूर है जो एक बुनात रहने वाला है एक नगतिया कराने वाला है यह लोग डेरा डाल करके अलीगर में धही रहते हैं और आज-पास के जनपदों धूम करके जेब पत्री से ले करके चोई तकी घटनाई करते हैं कहीं साधिवा हो रहा तो इसमें भी इनके अपने वर्चों को भुशा करके और उहां पर चोई घटनाई कराते हैं इस प्रकार से एक अच्छा सक्री गिरों इन्हों ने पटड़ा है, इसमें काफी बरामदगी हुई है, इसमें करीब 6 थानों का अच्छे मुकर्मियों का अभियोग जो है उपना कनेक्शन में से बुला हुआ है, उसमें बरामदगी के रूप में चेल, भूठी, पायल, चां इसमें बरामदगी है, गाजियाबाद के फरुक नगर गाव में खरीब एक महीने पहले मार्पीट के बाद एक यूवा को हिंडा नदी में डाल दिया गया था, वही करमचारियों को शव हिंडा नदी में जलकों भी साफ करते समय दिखा था, जिसके बाद उसका शव एक मह इने बात बरामत क्या गया, मौके पर पहुंचे पुलस ने, शवक को पोस्ट मार्टम के लिए भेचा, युग के हत्या के आरूप में तीन लोग जेल में हैं उतरपदेश की खबरों में बस इतना ही, देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहर